भारत नेपाल की सीमा पर 220 करोड की लागत से बनाए गए अंतराश्टी से कोस का उधगाटन कल भारत के प्रधान मंतरी नरेन मूदी एवं नेपाल के प्रधान मंतरी पुष्प कमल देहल के 12.30 बचे किया जाएगा बता दे कि भारत एवं नेपाल दूनों देशों के बीच व्यपारिक संबंदों को मजबूत बनाने के लिए रुपई डीहा सीवा पर बनाए जा रहे लैंडपोर्ट का भारत वा नेपाल की प्धान मंतरी कल यानी एक जून को वर्च्वल उधगाटन करेंगे यह उत्तप्रदेश का प्रथम लैंडपोर्ट है इसका निर्माण लैंडपोर्ट अथॉरिटी ओफ इंडिया ने कराया है इसका निर्माण पर करीब 200 करोड का खर्च आया है भारत वा नेपाल दूनों तरफ इस चेक पोस का निर्माण भारत ने कराया है इसी कारिकर में म सब्सक्राइब भारत के प्रधान मंत्री रुपई डिया नेपाल गंज लैंड पोर्ट का वर्चोल उगाटन करेंगे उगाटन सम्हारों में लैंड पोर्ट पर दूनों तरफ स्थान जिलास्तरी अधिकारी वा जन प्रतिनिदी मौजूद रहेंगे जन गारी के अनुसार भारत के अंतरावची सीमा पर स्थित बहराईज जिले के रुपई डिया नेपाल गंज लैंड पोर्ट भारत नेपाल सीमा परदेश का तीसरा और उत्रप्रदेश का पहला लैंड पोर्ड है एनिच 927 से 4 लेन मार्ग बनाकर लैंड पोर्ड को जोडा रुपईडिया से नेपाली कजबे नेपाल गंज स्थित लानपूर तक अवागमन के लिए 2.2 किलोमीटर का फीडर मार्ग बना गया इसमें भारती छेत्र का काम पूरा होकर संचालन को तैयार है सर उत्तर परदेश के दूसरे चेक पोस्ट की कासिलानयास होना है कब होना है कैसे यह होना है उत्तर परदेश का पहला चेक पोस्ट तो यह रुपेडिया में बनकर प्यार है इसका दोनों परधानमंत्री का लुद्गाटन करेंगे उत्तर परदेश का ही दूसरा चेक पोस्ट जो है सनोली में डिस्टिक माराज गंज जो की गोरखपुर बॉर्डर के पास में है वहाँ पर उसका पूरा का पूरा भूमी का जो 115 एकड है वो एक्वाइर कर ली गई है उसकी बांडरी वाल बना के प्यार है बहराई से आमिर खान गी रिपोर